वर्षों पुराने लुचकी तालाब में सैकड़ों की तादाद में मछलियाँ मृत पाई गई, जिससे आसपास सनसनी फैल गई। लोगों ने तालाब में उफनती मछली को देखा और पानी दूषित होने का बड़ा कारण बताया। durg के वार्ड सात में स्थित लुचकी तालाब में सुबह सैकड़ों की तादाद में मछलियाँ उफनती नजर आई। ये सभी मछलियाँ मृत अवस्था में थी, जिसके बाद आसपास फैली जानकारी के बाद लोगों की भीड़ यहाँ पर जमा होना शुरू हो गई। गौरतलब है कि durg के इस वर्षों पुराने तालाब के बारे में लोगों ने इसका पानी दूषित होना बताया, साथ ही अब इस तालाब का रख रखाव ठीक नहीं होना भी पाया गया। बता दें, इस वार्ड के लोगों के अलावा अधिकांश लोग इस तालाब में निस्तारी किया करते थे, मगर धीरे-धीरे अब ये सब कम होने लगा और साथ ही तालाब का निकासी नहीं होना इसका मुख्य कारण माना गया। बता दें, लगातार हो रही बारिश का पानी और साथ ही तालाबों के चारों तरफ का गंदा पानी इसी तालाब में समा जा रहा है और इस गंदे पानी की वजह से पूरा तालाब दूषित हो चला है। साथ ही तालाब से पानी निकालने सारे रास्ते भी बंद कर दिए गए हैं, जिससे पानी एक जगह इकट्ठा होकर पूरा तरह पानी को दूषित कर रहा है। इस शायद यही कारण होगा कि मछलियां मरने लगी और उफन कर सतह से ऊपर आ गई। इसे लेकर लोगों में कौतूहल और चर्चा बना हुआ है। उसका कारण ये भी है कि शायद मछुआरा द्वारा ही करंट का तार बिछाकर मछलियां पकड़ने का कोई तरीका अपनाया गया हो। बहरहाल अब देखना होगा कि शासन प्रशासन इस दिशा में किस तरह से जांच करवाता है, जिसमें मृत पाई गई मछली अगर दूषित पानी की वजह से मरी हो तो मछुआरा द्वारा पकड़ी गई मछली क्या अब आम लोगों के खाने योग्य नहीं। ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.